बॉड मॉर्ने क्लास, वेलकम तो ओर चानल, नॉलज ओरियेंटेट, हम लोगों ने पिछले क्लासे में थियोरी पार्ट कंप्लीट कर लिया था, क्या कैसमें हीट के बारे में थी, कंवेक्शन, कंडक्शन, इंसुलेटर, कंवेक्शन, और डियेशन, यह सब चीज़े काफी जिसे देखे थी, experiments भी हमने समझे थे, क्या इस chapter 4 हीट में था, उसके बाद, आज हम लोग question answer की series करेंगे, आज हम लोग exercise की question answer करेंगे, यहाँ पे फटाफट से, ठीक है, तो जिन्होंने पिछला, इसका पूरा का पूरा कहानी नहीं देखा है, वो कृप्या जाके फटाफ देखते हैं सबसे पहला, पहला question exercise में बात कर रहा है, वो state similarities and dissimilarities, यानि की differences और similarities बतानी है आपको, laboratory thermometer में, सीधा सीधा लिख दीजिएगा, similarities between, ठीक है, सबसे पहले similarities का point है, तो similarities between आप यहाँ पे कर सकते हैं, laboratory thermometer, देखिए मैं सारा का सारा, पूरा का पूरा कहानी नहीं ल पता दूँगा, जिससे कि आप लोग ये कर पाएंगे, कि उससे आप पूरी के पूरे statements को बना पाएं, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगोंने clinical thermometer और इस जगह पे, सबसे पहले हमारा पहला point इसमें यह आ सकता है, कि दोनों में similarities का है, दोनों में अगर हम similarities को अगर देखें, सबसे पहले जो similarities होंगी, वो यह होगा, कि दोनों के दोनों में bulb present होता है, bulb present, जो नीचे छोटा सा होता है, bulb present at one end, यह हम लोग देख पाते हैं, इसके बाद b point में हम लोग यह mention कर सकते हैं, तीन तीन लिखते हैं, ठीक है, तीन तीन में एक तो bulb का अब लिख दीजिए, और इनका जो body होता है, body consist of लिख सकते हैं, कि long narrow tube, consist of long narrow tube, यह हम लोग इसमें बात कर सकते हैं, और फटा-फट अगर हम तीसरा point देख लें, c point, तो c में हम लोग यह लिख सकते हैं, कि both contains mercury, ठीक है, both contains mercury, अब देखिए, एक यहाँ पर question आप लोग को प्याल बचाओ, आप लोग के अंदर, तो यहाँ पर एक तो digital thermometer भी होता है, यह clinical के अंदर, ठीक है, तो वो sir उसको आप कहें, तो कैसे फिर हो जाएगा, जी नहीं, हम यहाँ पर सिर्फ नॉर्मल एक thermometer की बात करें, वो शीशे वाला जो होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर both contains mercury लिखा है, नहीं तो आप एक और point इसके अंदर, C को हटा के एक दूसरे लिखना चाहते हैं, आपको इसमें लगता है कि मैं सही नहीं लग रहा मुझे, बड़ यह सही point है, कोई गलत point नहीं है, अगर आपको लगता है, तो D में आप यह भी लिख सकते हैं, कि both uses Celsius, और both uses Celsius, आपको Celsius के बारे में तो प इसके बाद हम लोग बात करेंगे अब, आपकी यहाँ पे, चलिए, differences देखते हैं अब laboratory और clinical thermometer में, तो पहला point इसमें क्या आ सकता है, laboratory thermometer में हमें देखने को यह मिलता है, कि इसका जो range होता है, range, आपने का जो range है temperature का, वो minus 10 degree Celsius से, आपका 110 degree Celsius तक होता है, इसमें आप यह लि और इसमें clinical में क्या होता है, यह 35 degree से होता है, 35 degree to 45 degree Celsius या पर जो बोलते हैं, और second point अगर यहाँ पे बात करें, तो आपका जो clinical thermometer है, उसमें kink present होता है, आपको पता होगा, तो लिख सकता हूँ मैं, kink is present, ठीक है, उसके बाद अगर laboratory thermometer में लिख दूँगा, तो इसमें मैं क का बलूँगा, kink is not present, ठीक है, इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, इसके बाद एक तीसरा point और अगर आप बनाना चाहते हैं, तो इसमें सीधा सीधा यह बोल दीजेगा, कि laboratory thermometer जो होता है, वो आपका labs में use होता है, ठीक है, labs में use होगा, और यह करते क्या है, इस से हम ल खाले लिख रहा हूँ, यहाँ पे sentence खुद बना लिजेगा, और third इस ही में clinical में क्या कर सकते हैं, इस से हम यह लिख सकते हैं, कि हम लोग इस से body temperature नाक्त है, body temperature measure, ठीक है, बस, यह इसके अंदर लिखना था, हो गया यह तीन-तीन में, difference, इसके बाद हम लोग आते हैं, second question पे तो second question हमारा यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है, second question बोलता है, दो-दो example दीजे, conductor और insulator का, अब बताइए कोई question हुआ, तो conductor का लिख दीजीए, तो आप लोग ने हमेशा सही पढ़ा हुआ है, conductor के दो example क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ पे aluminium आ सकता है, aluminium के बाद iron आ सकता ह एक और डाल दीजे, क्या जा रहा है, एक copper लिख लिजे, ठीक है, यह होगे conductor के, अब conductor जब हो गया, तो इसके अंदर आब आते हैं, insulator पे, insulator कौन होता है, जो की conduct नहीं करेगा heat, तो सबसे बढ़िया यहाँ पे plastic है, और एक और लिख दीजे, wood, ठीक है, यह दोनों कर ठीक, अब बढ़ते हैं, next पे हम लोग, third philips पे, third वलो जो philips से, इसमें a वलो बोलता है, क्या होगा, the hotness of an object is determined by its, किसी की भी गर्मी या तपिश, किस से हम, किसी भी object की determine करते हैं, हम उसके temperature से, उसका determine करते हैं, तो पहले का answer हो जाएगा आपका temperature, इसके बाद B में temperature of boiling water cannot be measured by a dash thermometer, यह तो obvious सा है, कि हम यहाँ पे कौन सा thermometer अगर नापना चाहेंगे, तब temperature boiling water का, तो हम लोग कौन सा use करेंगे, अभी आपको, अभी हमने पीछे differences में लिखा था, लेवरेटी thermometer में, लेवरेटी thermometer ही करते हैं, मगर यहाँ बोलते हैं, cannot वो बोल रहा है, तो cannot में क इससे नहीं नाप सकते हम लोग, clinical thermometer से हम लोग नहीं नाप सकते हैं, clinical thermometer आजागा इस cancer, next c-point देखते हैं, temperature is measured in degree, अभी बात किये हम लोगोंने कि यह degree Celsius में नापा जाता है, यह बहुत important question है, पूछेंगे हैं यह हम से, philips में, d आता है, no medium is required for transfer of heat, अब यह बोलता है, एक ऐ कैसी process, जहां पर कोई medium का requirement नहीं होता है, अब यह कैसा ही बात हो गई, यानि कि कोई ऐसा process है, heat transfer हो रहा है, मगर medium नहीं है, है ना, तो वो कौन सा है, वो है आपका radiation, अभी हमने बात कि थी, जिन्होंने पिछला प्राट नहीं देखा है, हर एक पार्ट पे आपका topic mention है, तो अब अराम से उसमें पढ़ सकते हैं, जो topic आपको जोरी लगता है, कि आपने पढ़ लिया, एक उसी और चीज को समझना, revise करना हर एक का topic लिखा हुआ है, यह देखते है, एक ठंडा steel spoon है, उसको cup of hot milk में दुबा दिया हमने, heat is transfer to it by the end, ओहो, यह तो सीधा-सीधा conduction ही समझ म आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर एक object आपने डुबाया हुआ है, गरम दूद में, तो गर्मी जो उस दूद की थी, वो direct contact में आया ना, उसका steel spoon, गरम दूद के, तो उसमें direct transfer हो रहा है, तो यहाँ पर conduction हो गया, और एक F बचा है, उसको यहीं पर देख देते हैं, F क्या पूछता है, cloth of dash color absorbs more heat better than cloth of light color, अब यहाँ पर उसमें light color अगर दे दिया, तो कौन दूसरा बच गया है, जो कि सबसे ज़्यादा absorb करेगा, obvious icon करता है, dark color वाले cloth करते हैं, ठीक है, यहाँ तक clear होगा, इसके बाद हम लोग जब बात करेंगे, तो हम इनी, जो हवा चलती है, वो blows during, कब, वो कब blow करती है, वो करती है, night में, तो इसका पहले cancer हो जाएगा, night, जो कि कौन सा है, D option, ठीक है, second का, sea breeze blow, इसका उल्टा होता है, आपको पता है, इसमें मुझे confusion नहीं होना चाहिए, मुझे लगता है आप लोग को, तो day हो जाएगा, C आजाएगा, इसका option, उसके बाद आता है, तीसरे point पे, यहाँ पर dark color objects, dark color clothes are preferred during, अब dark color कब use करोगे, dark color सबसे पहले heat आपका सबसे जादे जादा एब्सार्ब करता है, तो आपको गरम रखेगा, तो गरमी रखने के लिए, कपड़े आपको dark color के पहन रहे हैं, पहनेंगे तो कब पहनेंगे, winter में ही पहनेंगे न, तो इसका आजाएगा answer आपका winter, winter कौन सा option है, बी option है, उसका food देखते हैं, same way light color clothes, थंडी में थोड़ना पहनोगे, आप light color को और ठीटूर ठीटूर लग जाओगे थंडी से, तो यह कब पहनते हैं, summer में पहनते हैं, गरमियों में पहनते हैं, तो summer बाला a option आपका इसमें आ जाएगा, ठीक है, इसके बाद fifth question बोलता है, discuss why wearing more layer of clothes during winter keeps us warm, that wearing just one thick piece of clothes, देखें, मैं इसमें statement आपको इसलिए भी नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि यह teachers ने आपको लिखवाएंगे ही, यह लिखवा दिया गया होगा, आपको और extra समझना है, तभी आप यहाँ पर आते हैं, हर वीडियो को देखते हैं, चीज़े आप अगलग-अलग websites पर सर्च करते हैं, ठीक है, तो हमें और समझना होता है, हम इसलिए करते हैं, तो इसलिए पर आपको यहाँ पर main point इसका बता देता हूँ, यह ऐसा हो क्यों रहा है, इस लगती है, wearing one thick piece of clothes, वो बोल रहा है कि एक मोटा सा कपड़ा हमने पहन लिया, ठंडी का मौसम था, विंटर का मौसम चल रहा है, ठंडी का मौसम है यहाँ पर, और मैंने एक मोटी से रजाई ओर लिये, और वो मुझे उतना ठंडा नहीं रख पाती, जबकि मैं पतले-पतले तीन-चार blankets और लेता हूँ, तो उससे मुझे ज़्यादा गर्मी लगती है, यानकि वो मुझे ठंड से बचाती है, और यह देखिए दो, जिग-जाइग मैंने इसके बीच में क्या है, यह क्या है, यह है आपका air, आपको पता है कि हम जितने ही layers पहनेंगे, आपको यह माल bad conductor, और किसकी यह bad conductor है, bad conductor है आपकी heat की, तो heat इससे पास नहीं हो पाईगे, जो body से तपके जो गर्मी निकल रही थी, उसको पकड़ के रखेगा, और हमारी body अंदर ही अंदर गरम रहेगी, ठीक है, इसलिए कहते हैं कि ज़्यादा layer की कपड़े पहनने से हम ज़्यादा गर ज़्यादे हैं, ठीक है, इस चीस को आप समझ जिएगा, अब आते हैं next हम लोग diagram पे, अब इस diagram में, मैं diagram को diagram में ही बता देता हूँ, diagram में आपके यहाँ पे 6 में 3 चीज़ों के बारे में बोला है उसने, एक बोला है conduction कहां पे हो रहा है वो बता दो मुझे, उसके बाद ए radiation सबसे आसान है, यहाँ से law उठ रही है, heat उठ रही है तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पे radiation हो रहा है, अब उसका convection कैं, convection अंदर के तरफ ही तो हो रहा होगा, पानी वाला swilling effect है, तो यह अंदर के तरफ क्या हो रहा है? convection और यह conduction कहा हो रहा है? यह जो rod देख रहे प्लास्टिक मौट ब्लस्टिक का मैं उसको नही। नहीं मानूँ अगर क्लियर होंगी है अब आते हैं कुछ नहीं छोड़ना है जितना कुछ करें गये जतना करें की कि in a place, अच्छा, in places, कौन से places में है, ये भी देख लेते हैं, in places hot climate, it is advised that outer wall of layers should be painted white, अब वो कह रहे हैं कि जो बाहर की जो दीवार होती है, ठीक है, वो घरों की थंड में, थंड में या गर्मी में जड़ा देखें जड़ा, नहीं, hot climate में बोल रहा है, अच्छा, hot climate, चलो ये दीवारे होती है, हम इसको paint करते हैं, white तो ऐसा क्यों करते हैं, आपको पता है कि white absorb नहीं करती है, क्या light, ठीक है, absorb ये नहीं करती है, और अगर ये अबजॉर्ब नहीं करेगी, तो क्या करेगी, it reflects back, ठीक है, जादा सा जादा क्या कर देती है, reflect कर देती है, light rays को, तो गर्म आगे देखते हैं अब 8 के बारे में बात करते हैं अब 8 यह जितने हैं आपके यहां पे हैं टिक माक वाले तो इसको थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं और यहीं पर हम लोग इसको देख लेते हैं कि क्या-का चीज़ें यह कहना चहरा है हमसे ठीक है देखते हैं यहाँ पर एथ कोच्छन बोलता है कि हम इन एक नए लीटर पाणी लियाा जो की 30 डिग्री टेम्प्रेच garlic खा था ठीक है, एक हमने लीटर पाणी लिया जो 30 50 degree temperature उसको mix कर दिया एक लीटर पानी 50 degree से तो बताईए उसके mixture में कितना मत्तब क्या temperature होगा माल यह देखिए आपने क्या किया ना एक लीटर पानी 30 degree पे गरम किया था 30 degree Celsius पे और एक आपने किया था 50 degree Celsius पे तो दोनों को आपने mix कर दिया तो अव्यस है ना कि यह between 30 degree and 50 degree होगा सीधा सीधा अंसर है तो कोई सोचेगा नहीं यह प्लस हो जाएगा रहे भाई कैसे प्लस हो होगा आप सोचो यहाँ पर जो एक है जिसके अंदर 50 degree temperature पहले से मौजूद है उसमें आपने 30 degree temperature फिर से डाला तो 30 का तो 50 से 30 कमी है ना तो उसमें 30 मिली गया ना ठीक है तो यहाँ पर exact नहीं 50 लिखा है नहीं 30 लिखा है तो between ही तो रहेगा between 30 तो 50 degree Celsius इसमें बहुत लोग क करते हैं इसलिए आपको मैंने explain कर दिया यह diagram बना गए ठीक है चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है आगे जब आते हैं 9th question पे तो iron ball के उपर इसने question दिया में iron ball 40 degree की है उसे drop कर दिया मग container में जिसमें पानी भी 40 दिगरी आप देखिए iron ball भी 40 degree है मग में भी 40 दिगरी है तो दोनों equal नहीं हो गए 40 degree equal to 40 दिगरी तो यहाँ पर क्या होगा आप ही सोचके बताइए थोड़ा सा क्या होगा यहाँ पर not flow from iron ball to water और from water to iron ball यहाँ कि जो heat होगी वो नहीं transfer होगी नहीं पानी से iron ball में नहीं iron ball से पानी में समझ गए next आते हैं 10 पर अब wooden spoon is dipped in a cup of ice cream its other end other end क्या होगा देखते हैं एक wooden spoon है लकड़ी वाला spoon है ठीक है और उसको आपने dip कर दिया है एक cup of ice cream में ice cream कैसी होती है थंडी होती है cold होती है तो उसकी जो दूसरी end है wooden है wooden लकड़ी है ध्यान से देखना become cold by the process of conduction नहीं क्योंकि obvious है wooden एक insulator है wood क्या है हमारे यहां पर insulator है wood ठीक है तो कैसे हो एक ट्रांसपर तो कुछ होगा है नहीं जब वह insulator है तो becomes cold process of convection जब होएगा इन तो convection भी कहां से होने वाला है radiation यह भी नहीं हो रहा है तो तो does not become cold तो इस कहां से हो जाएगा D जैसे ओपर का होगा तब अब आते है next हम लोग 11th पर 11th में यह क्या कहना चाहरा है 11th में बोलता है stainless steel plant oh sorry pans stainless steel pans are usually provided with copper bottom यान कि stainless steel वाला मान लेजे आपके पास steel pan को जादा है handle बढ़ा हो गया है तो यहां पर यह जो है यह आपका copper गबना हुआ है ठीक है copper का बना है माल लेते हैं अब उन्हां बोला है तो मालना तो पड़े गई the reason of this could be क्यों वो copper का बना है यह वो बोलता है तो copper bottom makes the pan more durable त्या ऐसा नहीं हम heat के बारे में पढ़ रहे हैं है ना chapter heat का है तो उसी से कुछ होना चाहिए related तो पहला वाला नहीं होगा यह भी नहीं copper is a better conductor of heat than the stainless steel क्या लिखा है copper is a better conductor of heat हाँ यह तो है than stainless steel steel क्योंकि steel क्या है एक मिश्रन है यह है आपका alloy English में इसको alloy बोलता है यह मिश्रच धात्त हुआ है इसमें बहुत से चीज़े मिक्स होगे बनी गई है और C हमें सही ही लग रहा है ठीक है अब D भी देख लेते हैं copper is easier to clean ना यह ने तो C हमारा क्या होगा इसका आचर हो कि copper is a better conductor of heat है हमारा stainless steel के comparison तो यह आपका exercise यहां पर complete होता है वीडियो पसंदारी तो like, comment, share कर लीजेगा पीछली theories देख लीजेगा तब तक के लिए learn, grow, succeed Thank you